अगर आपने कला में अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, आपको समझ नहीं आ रहा कि आप कला में कैसे पास होंगे, तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप 100% श्योर हो जाएंगे कि आप कला में 100% पास भी होंगे और अच्छा से अच्छा नंबर प्राप्त भी करेंगे। जो मैं तरीका बताने वाला हूं उसको आप अच्छी तरह से अप्लाई कीजिएगा और अच्छी तरह से उसी आधार पर तैयारी कीजिएगा। मात्र एक दिन में आपकी तैयारी कला की 100% हो जाएगी, अच्छे से हो जाएगी और आप 70 में से 60 नंबर पा ही जाएंगे। 60 या 65 नंबर आपका 100% मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको समझना होगा कि आपका कला का पेपर कैसे पूछा जाता है। तो कला का जो पेपर है आपका दो खंड यानी तीन खंडों में पूछा जाता है। पहला खंड यहाँ से आपका आलेखन होता है, दूसरा खंड आपका क्या होता है, प्रावर्धित कला होता है और तीसरा खंड आपका स्मृति चित्र का होता है। प्रावर्धित कला और आलेखन में से दो केवल एक को करना है। किस किन बच्चों को आलेखन करना चाहिए और किन बच्चों को प्रावर्धित कला करना चाहिए, इसको मैं आगे बताऊंगा। उसके पहले आप तीसरा खंड देख लीजिए। तीसरा खंड में आपको स्मृति चित्रण होता है जो सभी को हल करना होता है। तो पहले चलिए मैं आपको आलेखन बता देता हूं, आलेखन किसको करना चाहिए। पहले इनके क्वेश्चन को मैं आपको हल कराता हूं, तब आपको समझ आएगा कि किसको किसको आलेखन करना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका आलेखन एक जो कि आपका 20 नंबर बहुविकल्पी पूछा जाता है, जो कि आपके एग्जाम के लिए यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं और बहुत ही सरल आते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन आपने दिया कि प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से होते हैं। तो प्राथमिक अथवा मुख्य रंग तीन होते हैं, जैसा कि आप सभी को पता है। एक होता है लाल, दूसरा होता है नीला और तीसरा होता है हरा। लाल, नीला, हरा जिसमें हो आपको लगा देना है। जब आपके ऑप्शन में हरा न दिया हो तो हरा के स्थान पर आपको क्या लेना होता है, पीला लेना होता है। तो यहाँ पर लाल, नीला, पीला आंसर हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर आपका ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देख सकते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया कि गर्म रंग कौन सा होता है। तो गर्म रंग अगर आपसे पूछे तो आपको कैसे बताना है, गर्म को आपको समझना है कि गर्म क्या होती है, आग होती है। गर्म क्या होती है, आग होती है। और आग का रंग कैसा होता है, तो आग का रंग जो होता है रेड होता है, यानी लाल होता है। तो जो गर्म रंग होता क्या हो जाएगा, लाल हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि मुख्य रंग कितने होते हैं, तो मुख्य रंग आपके दो प्रकार के होते हैं। इसका ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देख सकते हैं चार नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्न में से द्वितीयक रंग आपको बताना है कि द्वितीयक रंग कौन सा होता है। लाल क्या है, प्राथमिक रंग है। पीला क्या है, प्राथमिक रंग है। नीला क्या है, प्राथमिक रंग है। नारंगी आपका द्वितीयक रंग है। इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं नारंगी और पीला दोनों द्वितीयक रंग है, लेकिन अगर आपने पीला और नारंगी दोनों दिया है तो पहले आपको नारंगी को प्रायोरिटी देना है, तब पीला को देना है। अगर आपने नारंगी नहीं दिया हो, कोई अन्य रंग हरा दिया हो और पीला दिया हो तो आपको पीला लगाना है, लेकिन अगर आपने पीला और नारंगी दोनों दिया है तो आपको नारंगी ही लगाना है। उसके बाद देख सकते हैं अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया कि तटस्थ रंग का युग्म कितना होता है। जो तटस्थ रंग का युग्म है उसे हम काला और सफेद कहते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। छह नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं। जब भी आपने पूछे ओस्टवाल्ड रंग पूछे तो ओस्ट का मतलब होता है आपको समझ लेना है अष्ट, ओस्ट का मतलब अष्ट अष्ट का मतलब आठ, तो इसमें कितने रंग होते हैं? आठ रंग होते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सतवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा पारदर्शी रंग है। यहाँ से आपको बताना है पारदर्शी रंग क्या होता है, जो तेली रंग होता है वो पारदर्शी रंग होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आठवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि सफेद का विरोधी रंग कितना होता है, तो जो सफेद का विरोधी रंग होता है वह काला होता है। क्या होता है? सफेद का विरोधी रंग काला होता है, क्योंकि जो काला होता है सभी रंग को अवशोषित कर लेता है और सफेद क्या होता है सभी रंग को परावर्तित कर देता है, इसलिए दोनों आपस में क्या होते हैं? विरोधी रंग होते हैं। नौवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने पूछा हुआ है कि लाल में पीला रंग मिलाने पर क्या बनेगा। क्या पूछा है कि जब आप लाल में पीला मिलाएंगे, क्या मिलाएंगे? जब आप लाल में पीला मिलाएंगे तो नारंगी बनेगा। क्या बनेगा? नारंगी बनेगा। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने पूछा हुआ कि निम्न में से कौन सा शीतल रंग है, यानी ठंडा रंग आपसे पूछा है। जब भी आपको शीतल रंग और ठंडा रंग पूछे तो आपको क्या समझना है? घास। क्या सुनना है? घास कैसा होता है? ठंडा होता है, और जो घास का रंग होता है हरा होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो ठंडा रंग होता है वह हरा होता है और जो गर्म रंग होता है वह लाल होता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि द्वितीयक रंग कितने प्रकार के होते हैं, तो द्वितीयक रंग जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है। आपको बताना है कि जो पीला का विरोधी रंग कौन सा होता है, तो पीला का जो विरोधी रंग होता है ब्लू होता है। क्या होता है? ब्लू यानी नीला होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, पूछा गया कि कला शब्द किस भाषा से लिया गया है, तो जो कला शब्द है वो संस्कृत भाषा से लिया गया है। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया कि निम्न में से किस पेंसिल द्वारा खींची गई लाइन हल्की होती है। जब भी आपको हल्की पूछे तो आपको H, two H, three H, four H इनमें से आपको लगाना है। यहाँ पर देख सकते हैं टू एच और एच दोनों दिया है, तो पहले आपको किसको लगाना है? एच को लगाना है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन डार्क पूछे यानी गाढ़ा पूछे तो आपको टू बी लगाना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा है कि कमरे की छत हेतु कौन सा आलेखन प्रयुक्त होता है, कि कमरे की छत के लिए केंद्रीय आलेखन प्रयुक्त होता है। इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा हुआ कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो आप सभी को पता है, बता। उसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो मैं आप सभी को बता दूं कि इंद्रधनुष में कुल आठ रंग, तेरी गई। उसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो ये बच्चे बच्चों को पता होता है कि इंद्रधनुष में कुल सात रंग होते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा हुआ कि फर्श के मध्य भाग हेतु कौन सा आलेखन सर्वाधिक उपयुक्त होता है, तो फर्श के मध्य के लिए जो आयत प्रयुक्त होता है वह वृत्ताकार होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने कहा है कि कपड़े की रंगाई यानी पेंटिंग हेतु कौन सा रंग सर्वाधिक उपयोग होता है? तो सर्वाधिक जो उपयोग होता है वह पोस्टर रंग को उपयोग होता है, पेस्टल रंग का। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन पूछा हुआ कि सलेटी रंग किन रंगों का मिश्रण होता है। यहाँ आपको बताना है स्लेटी रंग किन रंगों का मिश्रण होता है। तो जो स्लेटी रंग होता है ब्लू और किसका, ग्रीन का, ब्लू और ग्रीन का। यहाँ पर काला सफेद दिया है, नीला सफेद दिया है, भूरा सफेद दिया है और पीला सफेद दिया है। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा, डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं बीस नंबर क्वेश्चन दिया कि निम्न में से किस पेंसिल द्वारा खींची गई रेखा गहरी होती है, तो टू बी द्वारा। किसके द्वारा, टू बी द्वारा। तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं दिया हुआ है प्रावर्धित कला, दोनों में से केवल आपको एक करना है, चाहे आप आलेखन कीजिए चाहे आप प्रावर्धित कीजिए, दोनों में आपको 20 का 20 नंबर मिलेगा। अगर आपका मैथ अच्छे से तैयार है तो आपको क्या करना चाहिए, प्रावर्धित कला करना चाहिए। अगर आपको मैथ नहीं आता है तो आपको कौन सा करना चाहिए, ऊपर वाले को करना चाहिए, आलेखन करना चाहिए। पूरे पेपर को आपको अच्छी तरह तैयार कर लेंगे तो आपका आलेखन में से वही सेम टू सेम क्वेश्चन फंसेगा फंसेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रावर्धित कला में पहला क्वेश्चन दिया हुआ कि किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सही सूत्र क्या होता है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल आप सभी जानते हैं एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि किसी आयत के दो संलग्न भुजाओं के मध्य का कोण कितना होता है, ये आपको बताना है। तो जो आयत होता है दो भुजाओं के मध्य का जो कोण होता है 90 डिग्री होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तीन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने पूछा हुआ कि त्रिज्या आर वाले वृत्त का व्यास कितना होता है, तो जो व्यास होता है त्रिज्या की दो गुना होता है, तो त्रिज्या आर है तो व्यास क्या होगा, टू are होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो यहाँ पर आपको बताना है कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं। तो आप सभी को पता है कि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं। कितना, एक हज़ार मीटर होते हैं, तो इसमें नहीं दिया है, यहाँ पर एक हज़ार होना चाहिए, तो यहाँ पर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि एक डेकामीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं, तो एक डेकामीटर में हंड्रेड डेसीमीटर होते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका छठवां नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि निम्न में से कौन सा बृहत कोण नहीं है। यहाँ से आपको बृहत कोण बताना है, तो बृहत कोण क्या होता है, ऐसा कोण जो 180 डिग्री से बड़ा हो और 360 डिग्री से छोटा उसे बृहत कोण कहते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं 180 डिग्री से क्या हो, बड़ा होना चाहिए, तो तीन कोण 180 से बड़ा है और 360 से छोटा है कौन सा, 180 डिग्री। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये 180 के बराबर है, क्योंकि जो 180 के बराबर होता है उसे हम सरल कोण कहते हैं। सातवां नंबर क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ कि किसी वृत्त के केंद्र की बाहरी जीवा व्यास बांटता है, किसमें बांटता है, तो दो समान भागों में बांटता है, इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आठवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि वृत्त के बाहर किसी बिंदु द्वारा खींची गई स्पर्श रेखा बिंदु त्रिज्या को कितने भागों में कोण बनाएगी, तो यह आपको बताना है। तो 90 डिग्री का कोण बनाएगी, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नवा नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि किसी त्रिभुज के बहिष्कोणों का योग कितना होता है, तो त्रिभुज के जो बहिष्कोण का योग होता है वह 360 डिग्री के बराबर होता है, तो चार समकोण के बराबर होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सात सेमी त्रिज्या वाले वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा सात गुणे सात पाई कितना, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया कि यदि किसी वर्ग की भुजा की लंबाई यक्स हो तो उसका विकर्ण कितना होगा। तो यहाँ से आप देख लीजिए क्या है, ये वर्ग है, ए भी यक्स, ए भी यक्स, ए भी यक्स, ए भी यक्स, तो आपको ये विकर्ण बताना है। तो विकर्ण आपका हो जाएगा करड़ी में टू एक्स, कितना, करड़ी में टू एक्स, इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं बारह नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि निम्न कोणों में से कौन सा अधिक कोण है। अधिक कोण क्या होता है, ऐसा कोण जो 90 डिग्री से बड़ा हो और 180 डिग्री से छोटा हो उसे हम अधिक कोण कहते हैं। नवासी डिग्री क्या हो, 180 डिग्री से छोटा है, ये भी छोटा है, जबकि ये 180 डिग्री से बड़ा है, तो इसका ऑप्शन 102 डिग्री हो जाएगा, सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि 102 डिग्री 90 डिग्री से बड़ा है और 180 डिग्री से छोटा है। तेरह नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि एक मिलीमीटर एक मीटर का कौन सा भाग होता है, तो यह हजारवां भाग होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि किसी चतुर्भुज के सभी आंतरिक कोणों का योगफल कितना होता है। सभी को पता है कि किसी चतुर्भुज के सभी कोणों का योगफल 360 डिग्री के बराबर होगा, यानी चार समकोण के बराबर होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि एक ही आधार और समान ऊंचाई पर बने त्रिभुज आयत के क्षेत्रफल का सही अनुपात कितना होता है, तो एक अनुपात दो होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से आपको बताना है कौन सा समचतुर्भुज नहीं है, तो इसमें से ऑप्शन नंबर बी क्या है, समचतुर्भुज नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है इनमें से कौन सा समद्विभाजक बिल्कुल सही है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं दिया हुआ कि निम्न आकृति में से कौन सा वृत्ताकार नहीं है, गतिमान विद्युत पंखा, काला क्षेत्र गोलक, साइकिल का पहिया या नल से गिरता हुआ पानी। तो नल से गिरता हुआ पानी क्या होता है, वृत्ताकार नहीं होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन किया है कि एक हेक्टोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो एक हेक्टोमीटर में सौ मीटर होते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन पूछा हुआ कि किसी घड़ी में पाँच मिनट की सुई पर बड़ी सुई बारह मिनट पर है, तो दोनों कोणों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा, तो वह न्यून कोण बनेगा, तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आपका अगला खंड है जो कि प्राकृतिक दृश्य है। प्राकृतिक दृश्य को आपको कैसे करना है, जैसे मैं आपको बताता हूँ वैसे ही करेंगे तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं दिया कि 25 बाई 22 सेमी के आयत में ग्रामीण दृश्य चित्रण सहित कीजिए, जिसमें सिर पर गठरी रखकर कोई क्या हो घर की ओर जाती हुई ग्राम बेला झोपड़ी घास चरती हुई गाय आकाश में उड़ते हुए पक्षी हो।
अगर आप चित्र की संरचना सही से बनाते हैं तो आपको दस नंबर मिलेगा, उसका संयोजन अच्छे से करते हैं तो पाँच नंबर मिलेगा, और संगत रंग यानी अच्छे से रंग का प्रयोग करते हैं, अच्छे से उसको रंगते हैं तो आपको दस नंबर मिलेगा। और एग्जामिनर को देखने में अच्छा लगता है, सुंदर लगता है, तो वहाँ से आपको पाँच नंबर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अथवा दिए हैं, चाहे उसको कीजिए चाहे इसको कीजिए, दोनों में से एक को आपको करना होता है। उसके बाद यहाँ पर प्रावर्धित कला दिया है, जिसको मैथ आता है वो प्रावर्धित कला कर सकता है, लेकिन अगर आप कला में अच्छा नंबर प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको आलेखन ही करना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं स्मृति चित्रण दिया हुआ है, स्मृति चित्रण से आपका बीस नंबर पूछा जाता है। इसमें से आपको क्या बताना है, पत्तियों सहित अमरूद, प्लेट पर रखा हुआ टमाटर, पपीता, पत्तियों सहित बैगन, इन चारों में से एक बनाएंगे तो आपको दस नंबर मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं अगला इसमें से दिया है दूसरे खंड में कप प्लेट पर प्लेट बनाना है, सुराही का ग्लास बनाना है, लालटेन, खुली किताब बनाना है। चारों में से क्या करेंगे, एक बनाएंगे, इसमें से एक, इसमें से एक, दो चित्र बनाएंगे तो आपको यहाँ से बीस नंबर मिल जाएगा। मैं आशा करता हूँ कि इन सभी को आप अच्छे से तैयार कर लेंगे। जो इसमें दिया हुआ है सभी को आप अच्छे से तैयार करेंगे तो इनमें से एक एक आपके एग्जाम में आ ही जाएगा और आपका बीस नंबर यहाँ से फिक्स ही हो जाएगा। इसलिए आपका कला में जो नंबर होता है वो फिक्स होता है, इसलिए आप अच्छे से तैयारी करते हैं, इनकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लेते हैं तो आपको सत्तर में से पैंसठ नंबर पाने से कोई नहीं रोक सकता, आप अच्छे से यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ इस पेपर को आप अच्छे से तैयार करेंगे और अपने एग्जाम में अच्छा से अच्छा नंबर प्राप्त करेंगे। मैं मिलता हूँ इसी तरह के एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।